हुआ हेलोगाइस वेलकम टो मैं चैनल मैं हूँ आपका ट्यूटर बिजेश दोस्तों यह सम्भी बहुत इसी है कुछ से जादर डिफिकल नहीं है आपको एंप्टी दिया हुआ है ऐसन एंगल बाइसेक्टर बाकी देखों लेंट्स दिये हुए हैं सिंपल सा है दोस्तों एं स्पूसश भी आप टे स्टिया हुआ अपन मल एकुल 2 एंटे पॉन दी आपां ट किया चैनल मुडूर ट्यूं तो देर्फोर यॉर एल्टी विल बी एट इन्टू 6 अपॉन 10 तू 5 जा तू 4 जा जाएगा 24 अपॉन 5 इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा 4.8 तो एल्टी का वैल्यू आपको आगया 4.8 इसी बहुत इसी है कुछ जाथ डिफिकल नहीं ठीक है ना चलो इसी म अब तक जो सिंब्रेट का हमने संस किये हैं अब तक मैं यह सं मुझे एक्जाम पॉइंट फ्यूसर जादा इंपॉर्टन लगता है तो बहुत ध्यान से देखना देखते हैं कैसे सॉल्व करना इसको देखते हैं क्या है इसमें इतना बड़ा ठीक है आपको सारे-सारे लेंट दिये हुए बाकि आपको सारे-सारे लेंट दिये हुए है डियाग्राम में भी दिखाय हुआ है लेंट इस अंगल बाइस लिए अइंगल बैसे क्या होगा दोस्तों CB upon BA equal to CD upon DA, okay, what is CB, CB का value X plus 5 दिया हुआ है, BA का value क्या है, X equal to CD का value कितना है, X plus 2, और DA का value X minus 2, okay, cross multiply करो, यह वह जाएका, X plus 5 into X minus 2, which is equal to X into X plus 2, इनके brackets open करेंगे हम लो, brackets open करेंगे हैं, क्या हो जाएका, X square minus 2X plus 5X minus 10 equal to X square plus 2X, ठीक है, X square, X square cancel हो गया, तो होगा क्या आपका, therefore, minus 2X plus 5X is 3X, minus 10 equal to 2X, so therefore, 3X minus 2X is X equal to 10, वहाँ पर बाहर चला गया, तो यह जाएका 10, यह जाएका 10, ठीक है, ठीक है न, मेरे साथ मेरे अगले वीडियो का इंसार करते रहे हैं, और solve करते रहे हैं, अपने इसाथ, आपको जितना समझ में आ रहा है, solve example लेजिए, solve कर यह अप तक जितना हुआ है, ठीक है, उसके related solve अपने खुछ से करते जाए, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, 10 वा और 11 वा, यह समझ आपको अगले वीडियो में देखने मिल जाएगा, तब तक, keep your motivation on and do your practice, take care, bye-bye.